देखिए आज का टॉपिक हमारा फिजिक्स में है। फिजिक्स में क्या टॉपिक है सुनिए, लेंस की आवर्धन क्षमता के लिए व्यंजक। इससे पहले हमने यू बी एवं एफ में संबंध बताया था लेंस के लिए। आज हम लेंस की आवर्धन क्षमता का फार्मूला प्रूव करेंगे। देखिए क्या फार्मूला होता है, ध्यान दीजिए। इसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, अवतल लेंस बना लेंगे। ये हमारा बन गया अवतल लेंस। अवतल लेंस बनाने के बाद ये उसकी मुख्य अक्ष बना ली। यहाँ पर हमने ऑब्जेक्ट रख दिया। आप जानते हैं जब ऑब्जेक्ट रखते हैं तो लाइट को हम स्ट्रेट फॉरवर्ड दिखाते हैं और ये लेंस से टकरा के डाइवर्स हो जाएगी इधर को। यहाँ से हमने इसको क्या किया, डॉट डॉट करके बढ़ाया, तो यहाँ पर ये इसका फोकस मिला और ये जो ऑप्टिकल सेंटर से लाइन जाएगी, ये लाइन चली गई लाइट रे। तो ये देखिए यहाँ पर ये आपका इमेज फॉर्म हो गई, A B, A B image form हो गई। ये ए बी है तो ए बी से मान लिया तो इसमें डैश लगा दो। अब आप देखो ये ट्रायंगल यहाँ, यहाँ ये ट्रायंगल जो है वो 90 बना रहा है, ये ट्रायंगल भी 90 बना रहा है। ये यहाँ पर सी पॉइंट मान लिया, ये एम पॉइंट हो गया। अब आप देखिए तो ये वाला जो ट्रायंगल है ये और ये वाला जो छोटा सा ट्रायंगल है ये दोनों सिमिलर है। और ये जो डॉट डॉट करके तुमने जहां बढ़ाई है ना, ये एफ है, फोकस पे आती है ये। अब ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है, नाम देखें इनके क्या है, ट्रायंगल त्रिभुज एबीसी और दूसरा त्रिभुज है तथा या बा A dash B dash C में। इन दोनों ट्रायंगल की खासियत है कि इनमें जो एबीसी एंगल है, एंगल एबीसी वो 90 है और इसमें ऐसे ही A dash B dash C बराबर भी 90 है, तो दोनों बराबर हो गए। एंगल एबीसी बराबर angle A dash B dash C बराबर भी 90, तो दोनों बराबर हो गए। अब साथ में ये जो सी कॉमन है, ये जो सी एंगल है वो कॉमन है, एंगल सी बराबर एंगल सी कॉमन, ये एंगल कॉमन हो गया और तीसरा वाला बराबर होना ही है क्योंकि दो एंगल बराबर होते थे, यानी कि ये दोनों सिमिलर हुए। तो लिख देंगे अतः त्रिभुज ABC similar triangle A dash B dash C, A dash B dash C. अब सिमिलर के रूल, सिमिलरिटी जब प्रूव हो जाती है उसके बाद क्या रूल होता है, A B upon A dash B dash या A dash B dash upon A B, A dash B dash upon A B. इसी प्रकार B dash C upon B C अब ए डैश बी डैश को हमने इमेज है तो आई से डिनोट कर दिया, ये ऑब्जेक्ट है ओ से डिनोट कर दिया। बी सी क्या है, बी डैश सी क्या है, बी डैश सी है लेंस से इमेज तक की डिस्टेंस। तो लेंस से इमेज की जो, जो डिस्टेंस होती है उसको माइनस बी कहते हैं, तो ये माइनस बी होगा। और ये बी सी है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, तो ये माइनस यू होगा। माइनस माइनस कैंसिल हो गया, तो आई अपॉन ओ बराबर बी अपॉन यू, और यही है आवर्धन क्षमता, मैग्नीफाइंग पावर। तो आवर्धन क्षमता का क्या सूत्र बना, आवर्धन क्षमता बराबर आवर्धन क्षमता बराबर फार्मूला बना प्रतिबिंब की लंबाई, प्रतिबिंब की लंबाई अपॉन वस्तु की लंबाई, ये बना। या, या हम आवर्धन क्षमता को इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं, आवर्धन क्षमता बराबर, हिंदी में ऐसे भी लिख सकते हैं, दर्पण से लेंस से प्रतिबिंब की दूरी, लेंस से प्रतिबिंब की दूरी, प्रतिबिंब की दूरी, लेंस से किसकी दूरी, प्रतिबिंब की दूरी। और हम लिख सकते हैं लेंस से वस्तु की दूरी। दोनों ही आवर्धन क्षमता के लिए सही लिखे हुए हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है और इस फार्मूले, ये सब फार्मूले कलेक्ट करने के बाद जब आपके पास सारे फार्मूले हो जाएंगे तभी आप एक्सरसाइज के न्यूमेरिकल कर पाएंगे। तो न्यूमेरिकल की दृष्टि से और पूरे सब्जेक्ट, पूरे चैप्टर की, पूरे अच्छे कंसेप्ट, चैप्टर का कंसेप्ट समझने के लिए आपको इन फार्मूलों को सीखना बहुत ज़रूरी है। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट फार्मूले हैं बोर्ड के लिए। Thank you very much.